जब भी कभी हम कुछ ठंडी चीज़ें खाते हैं या फिर हमें सर्दी जुकाम होता है तो गले में खराश के साथ साथ हमें कभी कभी ऐसा भी देखने को मिलता है कि हमारा गला बैठ जाता है और इसमें हमारी आवाज़ बहुत धीरे धीरे आने लग जाती है। तो क्या आपने कभी सोचा कि जब हमारा गला बैठता है तो ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से हमारी आवाज़ प्रभावित हो जाती है? तो आज इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आम बोलचाल की भाषा में हमारी आवाज़ में जब परिवर्तन होता है तो हम इसे गला बैठ जाने के नाम से जानते हैं। लेकिन अगर बात करें मेडिकल टर्म में तो हम इसे laryngitis के नाम से जानते हैं। ये बहुत ही कॉमन सी एक कंडीशन होती है जब कभी भी हमें वायरल इन्फेक्शन होता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, या फिर हम अपनी आवाज़ का ज़्यादा यूज कर लेते हैं, ज़्यादा बोलना गाना इस टाइप की एक्टिविटीज़ अगर ज़्यादा कर लेते हैं तो हमें गला बैठ जाने वाली कंडीशन देखने को मिलती है। ये बहुत ही टेम्प्रेरी सी होती है, दो से चार दिनों में ये स्वतः ही ठीक हो जाती है। लेकिन कुछ कुछ कंडीशन में हमें ज़रूरत पड़ती है मेडिकल ट्रीटमेंट की भी। और ऐसा होता क्यों है, जब हमारा गला बैठता है तो हमारी आवाज़ प्रभावित क्यों होती है, सबसे पहले हम इसके बारे में बात करते हैं। तो जब भी हम वायरल इन्फेक्शन या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन से संक्रमित होते हैं तो हमारा जो वोकल कॉर्ड होता है उसमें स्वेलिंग आ जाती है और स्वेलिंग आ जाने की वजह से ये सही से क्लोज और ओपन नहीं हो पाता। जब ये प्रॉपरली क्लोज और ओपन होता है तो हमारी वॉइस प्रॉपरली आती है, लेकिन जब इससे क्लोज होने में ओपन होने में दिक्कत हो जाए, इसमें स्वेलिंग आ जाए, किसी भी प्रकार की इरिटेशन हो जाए, तो हमारे वोकल कॉर्ड्स सही से काम नहीं कर पाते, जिसकी वजह से हमारी आवाज़ परिवर्तित हो जाती है। इसमें हमारी आवाज़ कर्कश भी हो सकती है, आवाज़ धीमी हो सकती है, साउंड कम प्रोड्यूस हो सकता है, कुछ इस प्रकार की दिक्कतें देखने को मिलती है। और साथ ही साथ गले में सरसराहट, गुदगुदी सी होती है, सूखी खांसी, गला सूख जाना, इस टाइप की दिक्कतें हमें देखने को मिलती हैं। laryngitis दो प्रकार का होता है, एक होता है एक्यूट laryngitis और एक होता है क्रोनिक laryngitis. जो एक्यूट laryngitis होती है ये बहुत ही टेम्प्रेरी सी कंडीशन होती है, दो से चार दिनों में खुद ब खुद ठीक हो जाती है। जब भी कभी हमें जुकाम हो जाए या फिर कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाए या फिर हम आवाज़ का ज़्यादा यूज कर लें, तब हमें एक्यूट laryngitis देखने को मिलता है और ये स्वतः ठीक भी हो जाता है दो से तीन दिनों में। लेकिन अगर ये ठीक ना हो और दो से तीन हफ्ते तक ये बना रहे, गले में खराश, गले में दर्द, इस टाइप की दिक्कतें बनी रहती हैं और आवाज़ में परिवर्तन, हमारा गला बैठे रहना, तो इसे हम क्रोनिक laryngitis के नाम से जानते हैं। जब गला दो से तीन हफ्ते तक बैठे रह जाए तो हम इसे क्रोनिक laryngitis के नाम से जानते हैं और इसमें आपको मेडिकल ट्रीटमेंट की आवश्यकता पड़ सकती है। इसके कुछ कारण हो सकते हैं, जैसे अगर आप अल्कोहल का ज़्यादा यूज करते हैं तो ये एक रीजन हो सकता है क्रोनिक laryngitis का, और अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो ये भी एक रीजन हो सकता है क्रोनिक laryngitis का। इसके अलावा एसिड रिफ्लक्स, जिसे हम गैस्ट्रो इसोफेगियल रिफ्लक्स के नाम से भी जानते हैं, या फिर हैबिचुअल आवाज़ का बहुत ज़्यादा रेगुलर यूज होना, जैसे अगर आप सिंगर हैं, चीयर लीडर हैं, या फिर कुछ इस प्रकार की चीज़ें करते हैं जहाँ पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा बोलने की आवश्यकता पड़ती है, एंकरिंग वगैरह करते हैं, तो उन लोगों में ये समस्या ज़्यादा देखने को मिल सकती है। इसका रीज़न बहुत कम मामले में ये भी हो सकता है कि बैक्टीरियल या फंगल इन्फेक्शन भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर अगर आप विवरेज, अल्कोहलिक चीज़ें यूज करते हैं, स्मोकिंग करते हैं, तो इसकी वजह से क्रोनिक Laryngitis देखने को मिलती है। अब हम बात करते हैं कि क्रोनिक laryngitis को हम ठीक कैसे कर सकते हैं, how to prevent chronic laryngitis. जो एक्यूट वाली कंडीशन होती है वो तो जनरली ठीक हो जाती है खुद ब खुद, अगर हम गर्म पानी पीते हैं, काढ़ा वगैरह पीते हैं तो वो आराम से ठीक हो जाता है। लेकिन क्रोनिक वाले में हमें कुछ स्पेशल चीज़ें करने की आवश्यकता होती है। जैसे अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो आपको स्मोकिंग बंद करना होगा, क्योंकि धुआं से हमारा गला सूख जाता है और गला जब सूख जाता है तो गले में सरसराहट सी और जलन सी होने लगती है, तो आपको स्मोकिंग नहीं करना है। दूसरा, आपको शराब का सेवन नहीं करना है या फिर बिवरेजेज कोई भी कैफीन वगैरह यूज़ नहीं करना है। जब हम शराब का सेवन करते हैं तो हमारे शरीर डिहाइड्रेशन, हमारे शरीर को डिहाइड्रेशन फेस करना पड़ता है, क्योंकि जब भी हम शराब पीते हैं तो हमारे शरीर से पानी ज़्यादा से ज़्यादा उत्सर्जित होता है यूरिन के रूप में, तो शराब का सेवन भी आपको नहीं करना है। ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है। हो सके तो आप गुनगुना पानी पिएँ। जब भी आपको इन्फेक्शन की प्रॉब्लम देखने को मिलती है या गले की कोई प्रॉब्लम देखने को मिले तो आप हमेशा गुनगुना पानी पिएँ ऐसे कंडीशन में। इससे क्या होता है, जब हम ज़्यादा पानी पियेंगे तो हमारा जो बलगम होता है, जो म्यूकस हमारे गले में अटका हुआ सा फील होता है, वो पतला हो जाता है और आसानी से वो बाहर निकल सकता है। तो पानी का यूज़ ज़्यादा से ज़्यादा करें। इसके साथ साथ आप कम बोलने की कोशिश करें, गले को अपने आराम दें। अगर आपको बोलने में प्रॉब्लम आ रही है तो ज़बरदस्ती कुछ भी बोलने की कोशिश ना करें और गले को साफ़ करने की कोशिश भी ना करें। ऐसा होता है जब भी हमें गले में प्रॉब्लम होती है, गला बैठ जाता है, तो ऐसा लगता है इससे हमारे गले में बलगम फंसा हुआ है और हम उसे ज़बरदस्ती साफ़ करने की कोशिश करते हैं। ऐसे में हमारे वोकल कॉर्ड्स में एबनॉर्मल वाइब्रेशंस होती हैं, जिसकी वजह से हमारा साउंड सिस्टम प्रभावित हो सकता है और ज़्यादा ख़राब हो सकती है हमारी वॉइस। तो आप इन चीज़ों का ध्यान रखें। वैसे तो एक्यूट और क्रोनिक दोनों प्रकार के laryngitis घर पे ही ट्रीट किया जा सकता है, ठीक किया जा सकता है, लेकिन कुछ कंडीशन ऐसी होती हैं जहाँ पे हमें डॉक्टर को दिखाने की भी आवश्यकता पड़ सकती है। तो वो कौन-कौन सी कंडीशन होती हैं हम उसके बारे में बात कर लेते हैं। जैसे खांसी के समय गले से खून आना, गले में दर्द बने रहना, बुखार का बने रहना, सांस लेने में दिक्कत आना या दो से तीन हफ्ते तक ये कंडीशन चलते रहना, तो ऐसे स्थितियों में आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए। तो ये थी आज की वीडियो, I hope आपको अच्छी लगी हो। वीडियो यहाँ तक देखने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं अपने अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।